डबल दिखाती है।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel Vitamins Institute. मेरा नाम manMeet Singh है और आज हम जो चैप्टर करने जा रहे हैं that is study of Gas Laws। ठीक है, स्टडी ऑफ Gas Laws। ठीक है, अच्छा, अब Gas Laws करने से पहले हमें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए ना कि गैस एक स्टेट ऑफ मैटर है। ठीक है, मैटर की कौन सी थ्री स्टेट्स होती हैं? Matter is being divided into three parts, that is solid, liquid and gas. अगर मैं इनकी ये मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, तो ये अगर मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं सारे अटैच्ड आपस में, तो ये कौन सा स्ट्रक्चर हुआ? ये हो गया सॉलिड। ठीक है, अगर ऐसे है, कुछ वेकेंट स्पेसेस हैं उनमें, ठीक है, तो ये हो गया लिक्विड। और अगर हमारे पास बहुत सारी वेकेंट स्पेसेस हैं, बहुत दूर दूर है मॉलिक्यूल्स, ठीक है, then it is a gas. ठीक है, अच्छा, अब हमें ये भी पता है कि हर जो पार्टिकल है, ये यूनिवर्सल लॉ है कि हर एक पार्टिकल एक दूसरे को फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से अट्रैक्ट करता है। That force is known as intermolecular force of attraction. मतलब कि दो मॉलिक्यूल्स में आपस में intermolecular force of attraction attract कर रहे हैं हर मॉलिक्यूल एक दूसरे को। ठीक है, तो ये सॉलिड्स में सबसे ज्यादा होगी, लिक्विड्स में कम होगी और गैसेस में सबसे कम होगी। ठीक है, अच्छा, अब इसकी अगर सॉलिड की बात करें तो सॉलिड की फिक्स शेप होती है, रिजिड बॉडी होती है, जैसे टेबल हो गया, चेयर हो गई, ये मतलब अपनी शेप्स अपने साथ लेती हैं, लेके चलती हैं, ठीक है ना, शेप्स होती हैं इनकी, रिजिड स्टेट जो है। तो बट अगर हम लिक्विड की बात करें तो लिक्विड को जिस कंटेनर में डालोगे उसी का आ, हमारे पास वही शेप आ जाएगी, ठीक है ना। So it, it has a fix shape, it doesn't have a fix shape, और गैसेस का भी doesn't have a fix shape. Gases का तो वॉल्यूम भी फिक्स नहीं होता, हम उसे कंप्रेस कर सकते हैं, ठीक है ना, एक्सपैंड कर सकते हैं गैसेस को, ठीक है। तो अब हम सिर्फ बात करेंगे इस केस की, गैस केस की, ठीक है। अब इन दोनों को साइड में करके हम सिर्फ बात करते हैं गैसेस की, ठीक है।
So let's erase these cases now और सिर्फ बात करते हैं गैसेस की और उनके लॉज की। अच्छा, सबसे पहला जो चीज हमारे पास है, so that is composition. Composition तो मैंने बता दी ना आपको कि बहुत ज्यादा वेकेंट स्पेसेस हैं उनमें, मॉलिक्यूल्स में बहुत ज्यादा स्पेसेस हैं, ये गैप्स हैं, ठीक है ना। So these are gap spaces, कुछ भी बोल सकते हो आप इनको, वेकेंट स्पेसेस भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब उसके बाद इसका ना ही कोई फिक्स्ड वॉल्यूम है। सो पॉइंट्स अगर हम बात करें गैसेस के बारे में तो इसका फर्स्ट पॉइंट आ गया हमारे पास, neither fixed shape nor fixed volume. पहला तो ये हो गया ना केस हमारे पास कि इसका ना ही कोई neither fixed shape nor fixed volume, shape and volume fix नहीं है। जिस कंटेनर में डालेंगे, जितने मतलब कंप्रेसिबिलिटी से कंप्रेस करके डालेंगे, उस अकॉर्डिंग वो फिट हो जाएगा उस कंटेनर में, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास, अच्छा ये हो क्यों रहा है, मतलब कि इसका फिक्स्ड वॉल्यूम शेप क्यों नहीं है, क्योंकि मैंने अभी बताया फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो गैसेस हैज, गैसेस के पास लीस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, लीस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, क्योंकि इनमें बहुत ज्यादा वेकेंट स्पेसेस हैं मॉलिक्यूल्स में, तो इनमें least force of attraction of molecules. समझ आ रही है जो बता रहा हूं? क्यों इनका फिक्स्ड शेप और फिक्स्ड वॉल्यूम क्यों नहीं है? क्योंकि इनके स्ट्रक्चर में लीस्ट फोर्स ऑफ, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट नहीं कर पा रहे, बहुत ही कम अट्रैक्शन है इनमें, ठीक है, इनमें बहुत ही कम अट्रैक्शन है। करना तो चाह रहे हैं दोनों अट्रैक्ट एक दूसरे को, बट उनके बीच में जो डिस्टेंस है दैट इज वेरी लार्ज, ठीक है ना, तो वो अट्रैक्ट नहीं कर पा रहे, ठीक है। सो नेक्स्ट हमारे पास है, अच्छा अब हमारे पास अब नेक्स्ट है it exerts, it exerts pressure in all directions, equally her direction में फैलती है।
जैसे सपोज करो मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पे परफ्यूम लगाया, ठीक है, तो अब मेरे सामने जो स्टूडेंट्स बैठे हैं उन तक भी वो परफ्यूम फैल जाएगा ना, उनको एकदम से पता लग जाएगा कि हाँ सर ने कोई परफ्यूम लगाया या किसी ने परफ्यूम लगाया, क्योंकि वो हर डायरेक्शन में वो जो टाइनी पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स हैं वो फैल रहे हैं, कुछ इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, कुछ, कुछ इस डायरेक्शन में जा रहे हैं। हम एक प्रोसेस पढ़ते थे छोटी क्लासेस में, that was diffusion. So this process is known as diffusion, कि मैंने यहाँ पे खड़े होके मतलब अपना परफ्यूम लगाया तो वो that is going to some other directions, इधर जा रहा है उधर जा रहा है, तो हर जगह अपना प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, ठीक है। जैसे सपोज करो इस कंटेनर में गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, तो ये अपने कंटेनर पे प्रेशर एक्सर्ट करती हैं, क्योंकि ये अब मॉलिक्यूल मतलब हर अट्रैक्ट तो होगा नहीं, अट्रैक्ट करने की कोशिश में ये इसकी वॉल पे जाके स्ट्राइक करेगा और उसकी वॉल पे प्रेशर डालेगा, ठीक है। So it exerts pressure in all directions, ठीक है। अच्छा, और गैसेस जो होती हैं हाईली कंप्रेसिबल होती हैं। गैसेस जो होती हैं, फोर्थ पॉइंट लिख रहा हूं, हाईली कंप्रेसिबल, मतलब कि कंप्रेस हो सकती हैं, कंप्रेसिबल, ठीक है। कंप्रेस किसी चीज को अब हम बोलते हैं ना, जनरली हम कंप्यूटर लैंग्वेज में बोलते हैं कि ये फाइल बहुत बड़ी है, इसको कंप्रेस करके कुछ हम कन्वर्टर्स ढूंढते हैं कि, अ, अ, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स में, पर्सनल कंप्यूटर्स में कि इस फाइल को कंप्रेस कर देते हैं। तो वही चीज़ कि ये गैसेस को हम बहुत इजीली कंप्रेस कर देते हैं। देखते हैं ना हॉस्पिटल्स में सिलेंडर्स आते हैं, इतने बड़े-बड़े सिलेंडर्स आते हैं, तो उनमें हमने क्या किया होता है, ऑक्सीजन सिलेंडर्स होते हैं, गैसेस को कंप्रेस करके डाला होता है, वो कम तो छोटे कंटेनर में ज्यादा गैस हम कंटेन करवा सकते हैं, ठीक है। सो ये भी पता लग गया कि कंप्रेसिबल है, ठीक है। अच्छा, हाईली एक्सपेंडेबल भी है, मतलब ज्यादा एक्सपेंड भी, अब अगर कंप्रेस कर सकते हैं तो एक्सपेंड भी होगा ऑब्वियसली, जब अब उसे ओपन करेंगे तो हम उसको एक्सपेंड भी करवा सकते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो गैसेस एक्सपेंड भी होंगी, ठीक है ना। अच्छा, अब हमारे पास आ गया कि नेक्स्ट चीज डिफ्यूजन टॉपिक को उन्होंने चैप्टर में एक्सप्लेन किया हुआ है। डिफ्यूजन को क्या कहते हैं? Gradual mixing of two substances, दो चीजों को आपस में मिक्स कर देना। अब मैंने परफ्यूम की एग्जांपल ली थी, मैंने क्या किया, एयर और परफ्यूम को मिक्स कर दिया, ये जो वेकेंट स्पेसेस थी फिलअप होनी शुरू हो गई और ट्रैवल करनी शुरू हो गई। इस यूनिवर्स में जैसे मैंने पहले चीज बताई कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, उसी तरह हर चीज वाइब्रेट भी हो रही है। जो मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट होके, जैसे मैं बोल रहा हूं तो आप तक आवाज कैसे जा रही है, मेरे मुंह से जो वर्डिंग्स निकल रही हैं वो मॉलिक्यूल्स आपस में वाइब्रेट होके नेक्स्ट मॉलिक्यूल को वाइब्रेट किया, उसने नेक्स्ट को किया, उसने नेक्स्ट को किया, तो मेरे सामने जो स्टूडेंट्स बैठे हैं यहाँ पे अभी, तो उनके ईयर्स तक आवाज पहुंच रही है, ठीक है, वाइब्रेट हो होके। चलो ठीक है, अच्छा चलो अब हमने प्रॉपर्टीज की बात कर ली गैसेस की, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज की। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम बात करेंगे कि टेम्परेचर की, ठीक है, टेम्परेचर की। अच्छा, क्योंकि कुछ क्वांटिटीज की बात करनी है हमने। सपोज करो अब हम Gas Laws की बात करते हैं, Gas Laws की। तो Gas Laws में कौन-कौन सी टर्म्स यूज होंगी हमारे पास? Gas Laws में हमारे पास टर्म्स जो यूज होंगी that are, देखते हैं, पहली टर्म जो है वो है volume, next is pressure, next is temperature. ये टर्म्स हमारे पास हैं जो यूज होंगी, मैक्सिमम यूज होंगी Gas Laws को डिराइव करने में, जो साइंटिस्ट्स ने इन पे रिसर्च करके हमारे पास वेरिएबल्स यूज किए, यूज किए, ठीक है ना। So volume being represented as V, pressure P, temperature T, ठीक है ना। ऐसे हमने रिप्रेजेंटेशन कर दी वॉल्यूम, प्रेशर एंड टेम्परेचर। अच्छा, टेम्परेचर की अगर मैं बात करूं तो हमेशा केल्विन में क-, कैलकुलेट करना है। टेम्परेचर हमने जब भी यूज करना है ना, टेम्परेचर कोई भी वैल्यू लिखी हो तो सबसे पहले हमने उसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है केल्विन में, ठीक है, केल्विन। अगर डिग्री सेल्सियस में गिवन है तो उसे किसमें चेंज करना है, केल्विन में चेंज कर देना है पहले, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद हमारे पास एक टर्म आती है एब्सोल्यूट जीरो। एब्सोल्यूट जीरो। अब absolute zero Gas Laws chapter में क्या है, minus two seventy three, minus two seventy three, ठीक है, minus two seventy three degree Celsius, ये हमारा है एब्सोल्यूट जीरो, ठीक है ना। यहां कह लो जीरो केल्विन, जीरो केल्विन हमारे पास कितना आ जाता है? Minus two seventy three degree Celsius, मतलब कि इसके नीचे टेम्परेचर नहीं जाएगा नॉर्मली, ठीक है ना। So it is written over here absolute zero और zero kelvin is equal to minus two seventy three degree Celsius. Obviously temperature lower than absolute zero are not possible. It is written over here as it is, ठीक है। सो ये कंसेप्ट हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है कि एब्सोल्यूट जीरो क्या है। पेपर में मोस्टली पूछ लेते हैं एब्सोल्यूट जीरो की वैल्यू, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं कि ये जो ऊपर वेरिएबल्स लिखे हैं वॉल्यूम, प्रेशर, टेम्परेचर, इनमें कैसे डिफरेंस आएगा। अगर हम टेम्परेचर की बात करें, सपोज करो हमें कोई टेम्परेचर गिवन है 20 डिग्री सेल्सियस गिवन है, ठीक है ना, तो उसका फॉर्मूला क्या है? Kelvin is equal to degree Celsius plus 273 kelvin, ठीक है। अच्छा, इस, इसमें यहाँ पे केल्विन ना लगाओ, चलो ठीक है। तो ये केल्विन का फॉर्मूला है। अगर हमारे पास 20 डिग्री सेल्सियस है तो केल्विन में कितना हो जाएगा? 20 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे लगा दो, प्लस 273 कर दो, कितना आ जाएगा हमारे पास इसमें 20 प्लस करने से 293 केल्विन, ठीक है। ऐसे हम केल्विन में चेंज कर देंगे, ठीक है। केल्विन में चेंज करना आ गया, जितने डिग्री सेल्सियस गिवन हो उसमें 273 प्लस कर देना है और आंसर हमारा केल्विन में आ जाना है। तो इसीलिए टेम्परेचर हमेशा केल्विन में लेना है, ठीक है। This is the SI unit of temperature, ठीक है। अच्छा, अब साथ में ही अगर हम बात करें ये प्रेशर और वॉल्यूम की भी साथ में बात कर लेते हैं, ठीक है ना। टेम्परेचर का तो हमने लिख दिया कि केल्विन में लेना है, उसी तरह वॉल्यूम की अगर बात करें, सेकंड इज वॉल्यूम। वॉल्यूम को किसमें लेना है, ठीक है। वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो उसको लेना है सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है। वॉल्यूम को जनरली किसमें लेना है, सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है। अच्छा, अगर ये बाय चांस किसी और कन्वर्जन्स में दिया हुआ है, सपोज करो लीटर्स में दिया है, मिलीलीटर्स में दिया है, तो एक रिलेशन याद रख लेना है, 1 litre is equal to, 1 litre is equal to कितने एम एल, 1000 एम एल ठीक है, थाउजेंड एम एल। और थाउजेंड एम एल किसके बराबर है? थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, ये थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब के बराबर है। अच्छा, अब, अब हमारे पास थर्ड वैल्यू कौन सी है? थर्ड वैल्यू है हमारे पास प्रेशर की। सो प्रेशर किस में देखेंगे हम? प्रेशर जनरली प्रेशर को किसमें मेजर करते हैं? पास्कल में। एसआई यूनिट इसका क्या होता है? पास्कल। This is pascal, ठीक है। अच्छा, पास्कल लिख दिया। तो अगर इसको यूनिट्स और इसके यूनिट्स कौन से होते हैं? या तो एटीएम एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है ना, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, या इतने सेंटीमीटर मर्क्यूरी, सेंटीमीटर ऑफ एचजी, ठीक है। सो जनरली हम प्रेशर को पास्कल में लिखेंगे, ठीक है। अच्छा चलो, और कोई? अब हम आ जाते हैं मेन टॉपिक्स पे, लॉज पे, ठीक है। अब हमारे पास आ जाएगा प्रॉपर Gas Laws, ठीक है। हमारे पास बॉयल्स लॉ है, चार्ल्स लॉ है, गैस इक्वेशन है इस चैप्टर में जो कवर करनी है हमने, ठीक है। तो वो करते हैं स्टार्ट, ठीक है। चलो let's start with Boyle's law. अब बॉयल्स लॉ की बात करें तो बॉयल्स लॉ, पहला लॉ हमारा कौन सा है? Boyle's law. अब बॉयल्स लॉ में हमने कौन से दो वेरिएबल के बारे में बात करनी है? वॉल्यूम, वॉल्यूम एंड, ठीक है, वॉल्यूम एंड प्रेशर, ठीक है, वॉल्यूम एंड प्रेशर कैसे दोनों रिलेटेबल हैं आपस में? Volume is inversely proportional to pressure, ठीक है। अब वहीं पे दूसरा लॉ जो हमने देखना है वो कौन सा देखना है? Charles law. मैं दोनों इकट्ठे इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि आपकी गैस इक्वेशन जो डिराइव करनी है वो इजी हो जाएगी आपके लिए। इसमें हमने देखना है volume and temperature, volume and temperature. तो इसमें क्या रिलेशन है दोनों का? Volume is directly proportional to temperature. अच्छा, यहां पे वॉल्यूम इंक्रीज करूंगा तो प्रेशर क्या होगा? डिक्रीज। यहां पे वॉल्यूम इंक्रीज करूंगा तो टेम्परेचर क्या होगा? वो भी इंक्रीज। क्योंकि ये उल्टा इसलिए क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ये दोनों सेम क्योंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है।
अच्छा, तो अगर हम इसको दो क्वांटिटीज में ले लें, यहाँ पे वन डाल देते हैं, यहाँ पे वन डाल देते हैं, ठीक है, तो V2 is also inversely proportional to one by P two. तो ये यहाँ पे भी वन डाल देते हैं, यहाँ पे भी वन डाल देते हैं। Also V2 is directly proportional to T two, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा, देखो क्या आ गया, V1, ठीक है, इज इक्वल टू, अच्छा ये P इधर आ जाएगा, V1 P1 is equal to K which is constant, ये कांस्टेंट आ गया, ठीक है। इधर क्या आ जाएगा, V1 upon T one is equal to K, ये भी क्या है, कांस्टेंट आ गया हमारे पास। यहां तक समझ आ गया, ये वैल्यूज आ गई हमारे पास, ठीक है, क्लियर है यहां तक। अब इन दोनों को क्या करेंगे हम, इनको कंबाइन कर देते हैं, ये दोनों इक्वेशंस को मैं कंबाइन कर देता हूं। This is one and this is two, ठीक है। अब वन एंड टू में से क्या करेंगे, ध्यान से देखना। जो इक्वेशन नंबर वन है वो दो चीजों के लिए कैसे हो जाएगी, V1 P1 is equal to V2 P2, ठीक है ना, क्योंकि कांस्टेंट है कोई भी सेकंड चीज के लिए। और इक्वेशन नंबर टू कैसे हो जाएगी हमारे लिए, V1 upon T1 is equal to V2 upon T2, ऐसे आ जाएगा, ठीक है ना। अब इन दोनों को ऐड, ऐड आउट कर देंगे, दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या इक्वेशन आ जाएगी, ये हमने ये भी कवर कर लिया, ये भी कवर कर लिया। अब हमारे पास जो फाइनली आंसर आना है वो आना है गैस इक्वेशन का, ठीक है। अच्छा ये देखिए, अब गैस इक्वेशन हमारी क्या आ गई, गैस इक्वेशन, ये दोनों लॉज से गैस इक्वेशन कौन से लॉज से, बॉयल्स एंड चार्ल्स लॉ से क्या डिराइव हो गया हमारे पास, बॉयल्स एंड चार्ल्स लॉ से क्या डिराइव हो गया, P1 V1 upon T1 is equal to P2 V2 upon T2। This is the final gas equation. देख लो यहां से P1 V1 is equal to P2 V2, ठीक है, और नीचे T1 is equal to T2 वो भी आ गया, ठीक है। वहां से इजीली हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। इजी था ना करना, ठीक है। चलो हाँ जी, अब मैंने यहाँ पे चैप्टर को समराइज कर दिया है। पहली चीज जो हमने की, Boyle's law, P1 V1 is equal to P2 V2, this is pressure multiply by volume. ठीक है, ये हमारे पास क्या आ गया, वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टेम्परेचर। ठीक है, चार्ल्स लॉ आ गया, V1 upon T1 is equal to V2 upon T2। और हमारी गैस इक्वेशन, इसे अगर हम A ले लेते हैं तो इसे हम B ले लेते हैं, तो A एंड B को कंबाइन करके फ्रॉम A एंड B ये हमारे पास आ जाएगी गैस इक्वेशन, P1 V1 upon T1 is equal to P2 V2 upon T2। ठीक है, अच्छा अब एक चीज जो हमने इस चैप्टर में और सीखी है, कन्वर्जन। डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। सो 0 degree Celsius is equal to 273 kelvin. उल्टा कर देते हैं तो माइनस 273 डिग्री सेल्सियस 0 केल्विन के बराबर है। कुछ भी रैंडम अगर चेंज करना हो, जैसे 27 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना है, तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा, प्लस करके 300 केल्विन। 273 में 227 प्लस कर दिए, 300 आ गया। अच्छा, और कोई चीज जैसे फाइंड आउट करनी है, मोलर मास, मॉलिक्यूल्स का मास फाइंड आउट करना है, तो ऑक्स, अब सीधा क्वेश्चन में लिखा होगा कि ऑक्सीजन का फाइंड आउट करो, तो ऑक्सीजन कैसे एग्जिस्ट करती है नेचर में, डायटोमिक मॉलिक्यूल O2, तो O का 16 होता है, तो दो मॉलिक्यूल्स, तो O डायटोमिक मॉलिक्यूल, दो एटम्स है ना, 16 इंटू 2 कितना आ गया, 32 ग्राम्स हो गया हमारे पास। ठीक है, अच्छा, और इसी चीज में हमारा पूरा Gas Laws जो चैप्टर है वो समराइज हो गया। Gas Laws में इससे पहले हमने गैस के बारे में कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, वो वीडियो के पीछे जो स्टार्टिंग में हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी हैं वो सारी इसके बिहेवियर हैं गैस के। 3 स्टेट्स ऑफ मैटर होती हैं ना, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। तो गैसेस के बारे में हमने इसके इस वीडियो की स्टार्टिंग में पढ़ लिया है। So this is all about gas laws.